Hey friends, I welcome you all to Agri Smart Classes YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग insect moulting के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इंसेक्ट के बॉडी का जो सबसे आउटर कवरिंग होता है, जिसको हम लोग एक्सोस्केलेटन बोलते हैं या फिर क्यूटिकल, उस, उसको इंसेक्ट जो है वो शेड कर देता है, छोड़ देता है और नए क्यूटिकल का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं moulting, ठीक है। moulting को दूसरे वर्ड्स में Ecdysis भी बोलते हैं, ओके। फिर जो क्यूटिकल का पार्ट जो इंसेक्ट डिस्कार्ड करता है moulting के टाइम पे, उसको हम लोग एक्सुविया बोलते हैं। जो पार्ट डिस्कार्ड होता है, जो पार्ट रिमूव होता है, उसको एक्सुविया बोलते हैं। फिर इंसेक्ट के बॉडी में, आ, मतलब इंसेक्ट में इमेच्योर्ड स्टेजेस में moulting का प्रोसेस होता है और ये कई बार होता है, ठीक है। फिर दो सब्सिक्वेंट moulting के बीच में जो टाइम इंटरवल होता है, मतलब पहला moulting और दूसरा moulting जो हुआ उनके बीच का जो टाइम इंटरवल है, इसको हम लोग स्टेडियम बोलते हैं, ठीक है। और जो फॉर्म जो इंसेक्ट अटेन करेगा या जिस फॉर्म में वो डेवलप होगा, जो नया स्टेज आएगा उसका moulting के बाद, उसको हम लोग इंस्टार बोलते हैं। फिर आप देखते हैं moulting में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, किन स्टेप से होकर के moulting होता है, ठीक है। तो इसको हम लोगों ने तीन स्टेप्स में मेनली डिवाइड किया है। पहला होता है प्री Ecdysis, मतलब moulting से थोड़ा सा पहले क्या क्या चेंजेस होते हैं, उसके बाद ecdysis and then post ecdysis, ठीक है। तो सबसे पहला बिहेवियरल चेंजेस, तो इंसेक्ट क्या होगा, वो फीड करना छोड़ देगा, खाना पीना छोड़ देगा और इनएक्टिव स्टेज में चला जाएगा, ठीक है। फिर जैसा हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था कि इंसेक्ट के जो बॉडी वॉल है या इंटेग्यूमेंट है, तो उनमें तीन लेयर्स प्रेजेंट होते हैं, जिसमें सबसे ऊपर वाला जो लेयर होता है उसको हम लोग क्यूटिकल बोलते हैं, उसके नीचे एपिडर्मिस या फिर हाइपोडर्मिस, और सबसे नीचे होता है बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये जो एपिडर्मिस है ना, इसमें कुछ कुछ चेंजेस होने लगेंगे, जैसे कि एपिडर्मिस का जो सेल साइज है वो इंक्रीज होने लगेगा, उसमें एक्टिविटीज़ बढ़ने लगेंगी, प्रोटीन कंटेंट, एंजाइम लेवल सब कुछ बढ़ने लगेगा। तो फिर ये जो सेल है एपिडर्मिस सेल, ये डिवाइड होने लगेंगे, ठीक है, माइटोटिकली डिवाइड होंगे और ये सेल्स जो है क्यूटिकल से लूज होने लगेगा, ठीक है। तो जिसके वजह से ये जो क्यूटिकल है और एपिडर्मिस है ये डिटैच होने लगेगा, और यही जो डिटैचमेंट का प्रोसेस है इसको हम लोग बोलते हैं apolysis, ठीक है। Apolysis is the detachment of cuticle from epidermis. उसके बाद यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि ये डिटैच होगा क्यूटिकल और एपिडर्मिस, तो ये जो डिटैच होने के बाद जो ये स्पेस बना इसको हम लोग बोलते हैं सब क्यूटिकुलर स्पेस, ठीक है। अब इस स्पेस में moulting जेल सिक्रीट होने लगेगा, ठीक है। ये moulting gel sub cuticular space में सिक्रीट होने लगेगा, जो कि बहुत ज़्यादा रिच होता है काइटिनेज और प्रोटीएज एंजाइम में। फिर ये जो एपिडर्मिस है, ये एपिडर्मिस इसके ऊपर नए क्यूटिकल का फॉर्मेशन जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। न्यू क्यूटिकल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद ये जो सब क्यूटिकुलर स्पेस बना था, ठीक है, ये सब क्यूटिकुलर स्पेस में जो moulting जेल प्रेजेंट था वो एक्टिवेट होने लगेगा, ठीक है। एक्टिवेट होगा तो उसके बाद जैसे जो पुराना वाला क्यूटिकल है, ये पुराना वाला जो क्यूटिकल है इसका डाइजेशन जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ये moulting जेल जो है इसका डाइजेशन स्टार्ट कर देंगे और इसको एब्जॉर्ब करने लगेंगे, ओके।
फिर नेक्स्ट है वैक्स लेयर का फॉर्मेशन और सीमेंट लेयर का फॉर्मेशन। तो जैसा कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था कि जो सबसे ऊपर वाला लेयर होता है क्यूटिकल में, एपिक्यूटिकल में, उसमें एपिक्यूटिकल जो है वो कई लेयर से मिलकर बना होता है, जैसे कि wax layer, cement layer, polyphenol layer. तो उसमें वैक्स लेयर और सीमेंट लेयर का फॉर्मेशन जो है स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। फिर अब आता है moulting का प्रोसेस, ठीक है। moulting, तो moulting के स्टेप में दो स्टेप होता है। जो पुराना वाला क्यूटिकल है उसका रप्चर होना, टूटना स्टार्ट हो जाएगा और उसका रिमूवल, ठीक है। तो रप्चर में क्या होगा, इंसेक्ट जो है अपना बॉडी वॉल्यूम को इंक्रीज़ करेगा। कैसे करेगा, तो एयर और वाटर का इंटेक को बढ़ा लेगा, जिसके वजह से वो उनका जो बॉडी है वो थोड़ा फूलेगा, ठीक है। उनका जो ब्लड फ्लो है हेड और थोरेक्स रीजन में वो इंक्रीज़ होगा, ठीक है, जिसके वजह से जो पुराना वाला क्यूटिकल है वो टूटेगा, ठीक है, टूट करके रिमूव हो जाएगा उसके बॉडी से। फिर रिमूवल ऑफ ओल्ड क्यूटिकल, तो इंसेक्ट जो है मूवमेंट करेगा और वो सिकुड़ सिकुड़ेगा, फिर रिलैक्स होगा और उसके वजह से जो पुराना वाला क्यूटिकल है वो उसके बॉडी से रिमूव हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है, ये ओल्ड क्यूटिकल और ये जो न्यू इंसेक्ट इसमें डेवलप हुआ, नया स्टेज जो डेवलप हुआ, इसको हम लोग इंस्टार बोलेंगे, और ये जो पार्ट डिस्कार्ड हो गया इसको हम लोग एक्सुविया बोलते हैं, ठीक है। फिर आप देखते हैं पोस्ट Ecdysis. तो पोस्ट Ecdysis में क्या होगा, जो एक्सोक्यूटिकल है, सबसे एक्सोक्यूटिकल मतलब एपिक्यूटिकल के नीचे वाला लेयर, उसका डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा, मतलब वो पूरी तरह से डेवलप होने लगेगा और उसमें प्रोटीन और फिनोलिक सब्सटेंसेस ऐड होने लगेंगे, ठीक है। फिर एंडोक्यूटिकल का फॉर्मेशन होगा, तो एक्सोक्यूटिकल के नीचे एंडोक्यूटिकल प्रेजेंट होता है, तो ये जो है इसका मतलब ये डेवलप होने लगेगा और इसमें काइटिन और प्रोटीन ऐड होने लगेंगे और इसका जो थिकनेस है वो इंक्रीज होगा। फिर ये जो पूरा प्रोसेस है moulting का वो कौन कंट्रोल करता है या कैसे कंट्रोल होता है, तो ये एंडोक्राइन ग्लैंड इसको कंट्रोल करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा moulting का प्रोसेस आज कंप्लीट हो गया। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay safe, stay healthy and stay happy.